बिसम इलाई रह्मान रोहीम, आज हम यह फ्लेक्सिबल ने के लिए इंग्रीडियंट्स तो आम विजो करने के लिए इंग्रीडियंट्स करते हैं उस हम उन्हें को यूंज करके तो हम फ्लेक्सिबल क्ले बनाएंगे अच्छा इसकी कफी ज़्यादा रेक्वेस्ट आई थी लेकिन में तब ठीक नहीं थी इस वज़े से टिटोरियल बनाने में थोड़ी से देर हो गई मुझसे यह इस तरीके से बनानी है अच्छा इसमें आपने एक चीज का बहुत ख्याल रखना है कि जो मैयर्मेंट्स मैं बताऊंगी उन मैयर्मेंट्स में खोड़ा सा भी आपने जो है वो उपर नीचे नहीं करना नहीं तो आपकी क्ले जो है वो फ्लेक्सिबल नहीं बनेगी ठीके एक चीज का दिहान रखना है जितनी मैयर्मेंट्स मैं बता रही हूं आपने उतनी ही मैयर्मेंट्स देनी है मैयर्मेंट्स का बहुत ज़्याल र आप कोई भी नॉन स्टिकी वगारा यूज कर सकते हैं, मैं इसी को क्ले बनाने के लिए यूज करती हूँ सबसे पहले हम ग्लू लेंगे, ग्लू कौन सी वाली लेंगे वीडियो को एंट तक देखिएगा ताके क्ले में कोई भी पॉब्लम ना आए और आपकी क्ले जो है वो खराब ना हो जाए अगर आप वीडियो के बीच में कुछ भी मिस करेंगे तो आपकी क्ले जो है वो इस तरह से नहीं बनेगी फ्लیکसिबल और फिर जो है वो आपका सारा इंग्रीजियों वो खराब हो जाएगा यह फ्लेकसिबल नहीं हो कि कोई भी ग्लू यूज कर सकते हैं मैं यह वाली ग्लू इस प्ले कले यूज कर रही हूं जो फर्स्टाम जब मैंने बनाई थी मैंने दूसरी वुड ग्लू यूज की थी लेकिन मैं यूज वुड ग्लू वण ग्ड्वट ग्लू है कोई भी ब्राड नहीं कुछ भी आप कोई भी कले सकते हैं ग्लू आप लेंग वान कप एफरी नहीं मैं देंब लिखें कॉई सी बी कोई भी वुढ़ गलू आप यूज़ करें वुढ़ी सी अच्छी होती है विजाए बच्छों की जो गलू उसके हुज आती है तो यह अच्छी तरीका से यूज़ होती है अच्छा एक cup मेंने wood glue ली है अब इसके अंदर corn floor जो use करेंगे वो हम half cup use करेंगे wood glue one cup, corn floor half cup आपने क्या करना है corn floor half cup use करना है half cup से ज्यादा use नहीं करना अच्छा इसके बाद आपने क्या करना है अब आपने glassrine use करना है ग्लासरीन आपने यूज़ करना है one by third मतलब जो cup है उसको तीन हिस्सों में करके जो तीसरा हिस्सा होगा उतना आपने क्या करना है आपने यह ग्लासरीन लेनी है आप देख रहे हैं इसके अंदर ग्लासरीन जो है वो बहुत जादा यूज हो रही है मतलब ये देखें और आपने इस चीज से नहीं घबराना कि ये जो ग्लेसरीन है इसकी वज़े से जो है मेरी जो क्ले है वो फंगस वगरा कर लेगी नहीं करेगी फंगस मेरे पास आलमोस जो है है तो आपकी क्ले फंगस नहीं करेगी अच्छा specifically ही हमने गलू डाला वं कप कॉन फ्लोर फ्लॉर हाफ कप ग्लेसरीन जो है वो वब्ण थर्ड कप उसके बाद आप कोल्ड क्रीम या मोफिट्राइजिब क्रीम Cold cream या Moisturizing cream लेंगे अब 1 TeaButton, ठीक है, कितना आप लेंगे, 1 टेबल स्पून आप लेंगे, कोई भी क्रीम लेंगे, Moisturizing cream भी लेंगे इसकते हैं, या जो है, Naave, मेरे पास cold cream नहीं है तो इस जैसे मैं moisturizing cream यूज कर रही हूं यह आपने क्या करना है? इसके अंदर moisturizing cream समय करनी है इसके अंदर एक चमध मेत a meaningful to擀 узнать ऐसे प्रक्रy g शवफ चेपन जाना है एप अच्छे तरीका से इसको साफ कर ली जाएगा आपके पास moisturizing cream नहीं है तो आप जो है वो cold cream भी use कर सकते हैं अच्छा हमने इसके अंदर one tablespoon जो है वो moisturizing cream डाली है उसके बाद जो है आप इसके अंदर जो है candle candle को जो है आप जो है इसको grind करके इस तरीके से fine powder में करेंगे और आप वो जो है one one and a half tablespoon लेंगे ठीके one and a half tablespoon लेंगे मतलब एक tablespoon और फिर half हम उतना लेंगे इसके अंदर ये मैं इसको measure कर चुकी हुँ हूँ ये इसके अंदर मैंने 1.5 जो है वो tablespoon जो है इसकेंदर मैंने candle wax जो है वो डाली है ये इसमेंसे कोई भी चीज आपने skip नहीं करनी कोई भी चीज जो है इसमें बेबी ओयल डालेंगे वन टीस्पोन इसमें बेबी ओयल गया अच्छा उसके बाद गब सिर्का सिर्का oh भसा और स्पून ए थूश्व हुज़ाओ इस थोड़ा सा जड़ा हो गया ये वन टी स्मून इसके अंदर गाँ बा लाँ पने बिने गर एड किया है अब इन सारी छीजों को अच्छे तरीके से क्या करना है? मिक्स करना है इसके बाद हम इसको कुप करेंगे लोवम पे हम इसको कुप करेंगे और जो है जब तक तब तक ये झाल के ऐ तब तक इसको कुप करना है तेज आंच पे नहीं पिकाना इसको बिलकुल हलकी आंच पर रखना है देखिए जो चीजे मैं बता रही हैं जिस तरीके से उनको उसी तरीके से फॉलो करेंगे तो आपकी क्ले जो है वह फ्लेक्सिबल बनेगी और अच्छी बनेगी नहीं तो आँच पर रहे ही इसी तरीके से कुट करना है और अब इसको अच्छी तरीके से मुसलसल हिला एर इसको बीच में स्किप नहीं करना अच्छा ये सारी जो है गैदर हो चुकी है ये देखे मेरी ये एक दफ़ा एक बॉल में आगी है सारी के सारी कले अब मैं क्या करूंगे मैं गैस को बंद कर दूंगी और इसको थोड़ी देर के लिए जो है वो मैं इसका मिलकीनेस भी खतम हो चुका हुआ है और ये देखें तो सारी एक साथ आ चुकी है अब इसको थोड़ी दिर ठंडा होने के लिए रखेंगे उसके बाद नेक्स्ट प्रोसिजर करेंगे अच्छा यह मेरी अच्छे तरीके से जो है अब ठंडी हो चुकी हुई है जो क्ले है मेरी इसको मैंने अच्छे तरीके से जो है वो ठंडा होने के लिए रख दिया था इसको आप पानी के अंदर सोक कर दें तो यह वापिस बरतन साफ हो जाएगा अब इस क्ले का क्या करना है देखें की तरह हम इसको ज्यादा निएड नहीं करेंगे थोड़ा सा इस तरीक चेसरी से ए आप करेंगे और बिल्कुल थिनडा होने पर हम इसको थेल कर देंगे इसको गतले है दो Stephen और थेली और पाधि안 में करना है आपने मेरे पास अलरडी जो है वो कुफ ट्ले जो है यह अलरडी मेरे पास यह वली अवेलेबल है मैं इसी के साथ इसको मिक्स करूंगी लेकिन इसको क्या करना है आपने पहले शॉपर को अच्छे तरीके से वैजलीन के साथ जो है ग्रीस करना है यह इस तरीके से ग्रीस करक कि उसके बाद जो है इसको आपने स्टोर करना है इसको हम स्टोर करनेंगे और आपने जब इसको यूज करना होगा उतनी सी क्ले लेकि उसको अच्छे तरीके से आपने पहले स्मूध करना है और फिर उसके फ्लार बनाने है इसको हम इस टाइम पर सारा इसको स्मूध नहीं कर बलके इसको हम इसी तरीके से सेफ कर लेंगे और जब हमने इसके फ्लार्स बनाने होंगे हम तब इसको थोड़ी सी लेके उसको अच्छे तरीके से जो है स्मूध करेंगे ये इस तरीके से स्मूध करके फिर इसके कलर अड़ करके और फिर इसको यूज करेंगे होप सो आपको टुटोरियल अच्छा लगा होगा देखें यह वली जो क्ले की रेसिपी है यह आपको कोई भी जो है फ्री में नहीं देगा यह आपको कहीं से भी जो है यह वली क्ले की रेसिपी अवेलेबल नहीं होगी मैंने आप लोग के साथ शेयर की है अगर आपको किस तरह से बनी है आपकी क्ले अलाफिज